Hello guys, how are you? So I hope कि आप सब अच्छे रहे हों। आज हम बात करेंगे you know एक नज़्म हमने पढ़ी थी लास्ट टाइम, बिल्ली और शेरनी, है ना, क्लास सेवेंथ बुक का नाम है गुलदस्ता। तो अगर आपने नहीं देखी वो रीडिंग के ऊपर मतलब मैंने पढ़ के सुनाया है और पढ़ना कैसे है उसको बताया है, ठीक। अब आज हम डायरेक्टली बात करेंगे, you know नीचे ही है, सॉरी, ठीक है, इसका हम Tashreeh करेंगे। तो देखिए Tashreeh, नज़्म के अशार की Tashreeh। Tashreeh का मतलब होता है एक तरह से मीनिंग एलोबरेट करना, मीनिंग इसकी बताना, ठीक। तो देखिए, एक दिन ये शेरनी से जाके बिल्ली ने कहा, तेरा रुतबा मुझसे हो सकता नहीं हरगिज़ बड़ा। Tashreeh देखिए, पहले शेर में शायर कहता है कि एक दिन बिल्ली ने शेरनी से जाकर कहा कि तेरा मर्तबा मुझसे, तेरा मर्तबा मुझसे हरगिज़ बड़ा नहीं हो सकता, ठीक। किसने कहा? बिल्ली ने शेरनी से कहा। दूसरा शेर देखिए, देख मैं देख मैं एक झोल में देती हूँ बच्चे किस कदर, एक से ज़ायद नहीं तूने किए पैदा मगर। Tashreeh देखिए, यानी मीनिंग। दूसरे शेर, यानी ये दूसरा शेर है, ठीक है, दूसरे शेर में बिल्ली शेरनी से कहती है कि मेरे यहाँ एक बार में कई बच्चे पैदा होते हैं और तेरे यहाँ सिर्फ एक बार में एक ही बच्चा पैदा होता है, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा शेर, ठीक है, अगला शेर या तीसरा शेर। शेरनी बिल्ली से बोली खाके फौरन पेचोताब, ठीक है, पेचोताब यानी गुस्से में, कुछ दिनों के बाद दूंगी मैं तुम्हें इसका जवाब, ठीक है। तो देखिए Tashreeh, बिल्ली की बात सुनकर शेरनी को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि इसका जवाब मैं तुम्हें कुछ दिनों के बाद दूंगी, ठीक। अब अगला शेर देखते हैं गाइस। कुछ ही मुद्दत बाद दोनों फिर अचानक ही मिली, साथ बिल्ली के मगर था एक भी बच्चा नहीं, ठीक। तो दोस्तों Tashreeh देखिए, चौथे शेर में शायर कहता है कि कुछ मुद्दत बाद दोनों की अचानक मुलाकात हो गई, लेकिन बिल्ली के साथ एक भी बच्चा नहीं था। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, शेरनी ने पूछा, खाला आपके बच्चे नहीं, मुब्तला कोई मुसीबत में तो बेचारे नहीं। ठीक, तो देखिए तशरीह है। पांचवें पांचवीं ये पांचवीं पांचवा शेर है, तो पांचवीं पांचवें शेर में शेरनी बिल्ली से पूछती है कि खाला आपके बच्चे कहाँ हैं, बेचारे किसी परेशानी में तो मुब्तला नहीं हैं। ठीक है, ये शेर का ये मतलब हुआ जो मैंने अभी पढ़ा। अगला शेर है छठा शेर, आह ठंडी भर के बिल्ली इस तरह गोया हुई, मेरी कुछ औलाद कुत्तों का निवाला बन गई। तो देखिए शेर है तशरीह का, और तशरीह का शेर का तशरीह है। छठे शेर में बिल्ली ठंडी सांस भर कर बताती है कि मेरे कुछ बच्चे तो कुत्ते खा गए। अब दोस्तों अगला शेर है, बच रहे थे जो उन्हें इंसान के बच्चे ले गए, सब्र ही करती हूँ मैं किस्मत में मेरी वो न थे। तशरीह देख लिए। तशरीह है, सातवें शेर में बिल्ली कह रही है कि जो बच्चे बच गए थे वो इंसान के बच्चे ले गए, और ये सोचकर अब सब्र कर रही हूँ कि शायद वो मेरी किस्मत में ना थे। अगला शेर है, शेरनी के सामने था उसका बच्चा नौजवान, देखकर बच्चे को अपने हो रही थी शाद माँ। ठीक है, तशरीह देख लीजिए। आठवें शेर में शायर कह रहा है कि इस वक्त शेरनी का बच्चा बड़ा हो गया था, और सॉरी उस वक्त शेरनी का बच्चा बड़ा हो गया था और शेरनी उसको देखकर खुश हो रही थी। ठीक है गाइस, अगला शेर देखिए। शेरनी बिल्ली से बोली, ए मेरी खाला सुनो, किस लिए तुम कोसती हो अपनी किस्मत को कहो। तशरीह यानी मीनिंग, नवें शेर में शेरनी बिल्ली से कह रही है कि ए मेरी खाला सुनो, क्यों अपनी किस्मत को कोस रही हो, कोस रही हो। ठीक है, अब अगला देखिए गाइस, अगला शेर, नाज जिन पर था तुम्हें कमज़ोर वो औलाद थी, कितनी आसानी से वो दुश्मन के हत्थे चढ़ गई। ठीक, तशरीह है कुछ यूँ दोस्तों, दसवीं दसवें शेर में शेरनी बिल्ली से मुखातिब होकर कहती है कि तुम्हें जिन बच्चों पर नाज था वो निहायत कमज़ोर थे, यानी बहुत कमज़ोर थे, इसलिए दुश्मनों के हाथ लग गए। ठीक है, तो कहने का मतलब यही कि शेरनी ने बिल्ली के बच्चों को कमज़ोर बताते हुए कह दिया कि वो कमज़ोर थे, इसलिए वो दूसरों के हाथ लग गए, दूसरे उसको दुश्मन उसको ले गए। ठीक, अब आगे देखते हैं गाइस, इस कदर औलाद से क्या शान तेरी बढ़ गई, आठ दस से तो है बेहतर एक हो लेकिन जरी। जरी जरी बोलते हैं निडर, हिम्मत वाला, ठीक है, बहादुर। तो इसी का तशरीह देखिए। आखिरी शेर में फिर आखिरी शेर में फिर शेरनी बिल्ली से तंजन कहती है, यानी टॉन्ट करके कहती है कि ज़्यादा औलाद पैदा करने से शान नहीं बढ़ती, आठ दस कमज़ोर औलाद से तो एक ताकतवर औलाद होना ही अच्छा है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसमें सॉल्यूशन कराएंगे हम, तो आगे बढ़ते हैं मरकज़ी ख़याल की तरफ। तो जो इस शेर का मरकज़ी ख़याल, इसको पढ़ के सुनाता हूँ, आप सुनिए। मरकज़ी ख़याल, इस नज़्म के ज़रिए शायर ने लोगों को ये बताने की कोशिश की है कि किसी को कमज़ोर और हक़ीर नहीं समझना चाहिए और ना ही बड़े बोल बोलना चाहिए, क्योंकि खुदा ने ही जमादात, नबातात, हैवानात और इंसान सभी को पैदा किया है। हर एक की अपनी जगह अहमियत है। बच्चे ज़्यादा हों मगर कमज़ोर हों तो एक ताकतवर उनके मुकाबले में ज़्यादा बेहतर होता है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं आगे। मश्की सवाल जवाब। सवाल नंबर एक है, शेरनी से बिल्ली ने क्या कहा? जवाब है, शेरनी से बिल्ली ने ये कहा कि मैं एक साथ कई बच्चे देती हूँ और तो और तू सिर्फ एक ही बच्चा देती है, इसलिए तेरा मर्तबा मुझसे हरगिज़ बड़ा नहीं हो सकता। ठीक है, सवाल नंबर दो है गाइस, शेरनी ने बिल्ली की बात का क्या जवाब दिया? देखते हैं जवाब। शेरनी ने बिल्ली की बात का ये जवाब दिया कि कुछ दिन बाद मैं तुम्हें बताऊंगी कि किसका मर्तबा बुलंद है। मर्तबा का मतलब समझ लीजिए कि लेवल या you know एक तरह से स्टैंडर्ड लेवल, ठीक है, रुतबा, शान शौकत, ये भी आता है। ठीक है, सवाल नंबर तीन है, बिल्ली के बच्चों का क्या अंजाम हुआ? ठीक है, अब देखिए जवाब गाइस, बिल्ली के कुछ बच्चे कुत्ते खा गए और बाकी इंसान के बच्चे ले गए, यानी हम और आप जैसे बच्चे जो होंगे, बच्चे बूढ़े जो भी हैं जवान, ले गए उनको, बच्चों को। आप जानते हैं बिल्लियों को पालते हैं लोग बहुत शौक से। ये उसके बच्चों का अंजाम हुआ। तो ये आखिर में ये हुआ, कुछ को कुत्ते खा गए और कुछ को बच्चे लोग ले गए, ठीक है, पालने के लिए। सवाल नंबर चार गाइस, शेरनी ने बिल्ली को क्या नसीहत की? तो देखते हैं दोस्तों, इसमें लिखा है शेरनी ने बिल्ली को ये नसीहत की कि आठ दस कमज़ोर बच्चों के मुकाबले में एक ताकतवर बच्चा होना अच्छा है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ कहानी होती है ख़त्म। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, ठीक है।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जिसका नाम है Urdu With Zia, और इन सभी वीडियोस को जो हमारे चैनल पर हैं उनको उन तक पहुंचाइए जिसको इसकी ज़रूरत है। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।